हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel skosalia education में। और बेटा देखो, ए ए मीन्स क्या होता है? एक। और N, A N, N, N means क्या होता है? उस मीन्स भी एक होता है। लेकिन ए हम किसके साथ यूज करते हैं, एन किसके साथ यूज करते हैं, ये आज हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो बेटा ए, एन और दी ये सारे अपने आर्टिकल्स होते हैं और आर्टिकल्स में आज हम पढ़ रहे हैं ए और एन का प्रयोग कहाँ कहाँ यूज होता है। आगे दी का हम अलग वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ए और एन का प्रयोग कहाँ होता है, तो देखो next words starts with vowel sound, यानी कि वोवल साउंड। तो वोवल क्या होता है सबसे पहले अब ये बताओ तुम। वोवल तो मैं पहले भी वीडियो बना चुकी हूँ और उसका मैं आई बटन में लिंक दे दूँगी, वहाँ से देख के दोबारा से सीख लेना। तो वोवल साउंड अपने पास होती है A E I O U. Vowel होते हैं अपने English में 26 लेटर होते हैं और उसमें से ये 5 होते हैं वोवल। और तो इन वोवल साउंड से जो शुरू होगा, जिनके आगे वोवल आ जाता है और उससे पहले खाली स्थान है तो उसमें ए आएगा। और बाकी क्या बचा, वोवल निकालने के बाद 26 लेटर में से क्या बचा, 21 बच गए ना, वो अपने हैं कॉन्सोनेंट, जैसे B C D F G H J K L M N, बाकी जो भी बचे हैं जो पांच वावल्स को हटाने के बाद वो सारे कॉन्सोनेंट है। और कोई भी वर्ड जो कि कॉन्सोनेंट से शुरू होता है और उससे पहले खाली स्पेस है, उसमें हमें भरना है कि ए भरें या एन भरें, तो वहां पे अपने पास आएगा ए। वोवल से शुरू होने वाला है और उससे पहले खाली स्थान है, उसमें हमें भरना है तो आएगा ए एन एन। और जो कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है और उसके पहले खाली स्थान है तो उसमें आएगा क्या, ए, ठीक है। अब बेटा ना कुछ इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखो हमने लिखा हुआ है कैट और कैट से आगे ये ब्लैंक्स है, खाली स्पेस पड़ा है ना, यहाँ पे हमें ए भरना है या एन भरना है। तो देखो कैट किससे शुरू हो रहा है, सी, और सी अपना वोवल है या कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट है, इसलिए यहाँ पे आएगा ए, अ कैट, ठीक है। इसके बाद है डॉग, डी, डी से शुरू हो रहा है ये, तो ये क्या है, वोवल है, नहीं, कॉन्सोनेंट है, इसलिए यहाँ पे भी आएगा ए। आगे अपने पास है egg, E double G, egg, egg किसकी साउंड आ रही है, ए की, लेकिन साउंड का हम बाद में देखेंगे, पहले ये देखते हैं कि किससे शुरू हो रहा है, वोवल से शुरू हो रहा है ना, ई वोवल है, इसलिए यहाँ पे आएगा A N N, an egg. ऐसे ही अगला है यहाँ पे आइसक्रीम, यहाँ पे देखो शुरू का लेटर क्या है, आई है ना, तो आई क्या है, वोवल है या कॉन्सोनेंट है? वोवल है, इसलिए यहाँ पे आएगा एन, एन आइसक्रीम। इसके बाद है मोंकी। मोंकी में कहाँ से शुरू हो रहा है? एम से वर्ड बन रहा है ना, एम से स्टार्ट हो रहा है और एम अपना है कॉन्सोनेंट, इसलिए यहाँ पे क्या आएगा? ए, अ मंकी। ठीक है। Ant, A N T, ant कहाँ से शुरू हुआ? ए से शुरू हुआ ना वर्ड, तो यहाँ पे ए अपना वोवल है, तो यहाँ आ क्या आएगा? ए आएगा या A N आएगा? यहाँ पे A N, N आएगा, एन एंट। ठीक है, क्लियर आ गया होगा ना अच्छे से समझ में कि भाई ए कहाँ पे आता है और एन कहाँ पे आता है। जो भी वर्ड वोवल से शुरू हो रहा है उसके आगे हमें ए या एन में से फिलअप्स करना है, तो ए से शुरू हो रहा है, वोवल से शुरू हो रहा है, कोई भी वोवल है उससे शुरू हो रहा है तो वहाँ पे आएगा एन, और जो कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है उसके आगे हमें ए और एन में से भरना है तो वहाँ आएगा ए। ठीक है। और दूसरा नियम है बेटा कि ये तो हमने देखा कि वोवल हो तो, अब क्या करते हैं कि वोवल साउंड हो तो, यदि कॉन्सोनेंट भले ही हो लेकिन साउंड वोवल की दे रहा है तो भी हमें वहाँ पे एन भरना पड़ेगा। तो देखते हैं हिंदी में वोवल यानी कि स्वर कितने होते हैं। यहाँ ए, आ, ई, ई, उ, ऊ से लेकर अ तक के क्या होते हैं? स्वर। और अंग्रेजी हिंदी में व्यंजन क्या होते हैं? क से लेकर ह तक, क, ख, ग, घ, ड़, च, छ, ज, झ, ये है ना, सारे ये व्यंजन हैं। तो देखते हैं हम कि किस तरह से साउंड का हमें पता चलेगा कि स्वर की है यानी कि वोवल की है और वहाँ पे हमें एन भरना है। तो जैसे यहाँ पे देखो, पहला हमने यहाँ पे एग्जाम्पल ले रखा है यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म, अब यहाँ पे यू, यू क्या है? वोवल है ना, वोवल है ना भाई, ए ई आई ओ यू, लेकिन आवाज़ किसकी आ रही है, हमारे पास साउंड किसकी आ रही है? यूनिफॉर्म, य, या की आ रही है ना, इसलिए हम यहाँ पे एन ना लिख के यहाँ पे लिखेंगे ए, ए यूनिफॉर्म। ठीक है। इसी तरह अगला है यूनिवर्सिटी। अब इसमें भी you vowel है ना, लेकिन साउंड किसकी आ रही है? य, य, य की आ रही है ना, इसलिए यहाँ पे भी आएगा अ, ए आएगा, यहाँ पे A An नहीं आएगा। ठीक है, यानी कि वोवल से भले स्टार्ट हो रहा है लेकिन उसकी साउंड वोवल की नहीं है तो उसमें ए आएगा, एन नहीं आएगा। ठीक है।
अब आगे है M L A, M L A, M, M, M वैसे तो कॉन्सोनेंट है ना, लेकिन साउंड किसकी आती है? एम, ए के पहले आ रही है, ए की, है ना, तो ये क्या आ जाएगा? एम एल ए, यानी कि एन आएगा यहाँ पे, ठीक है। आगे है F I R, F, A की साउंड आई ना, तो यहाँ पे भी आएगा एन। वैसे तो एफ कॉन्सोनेंट है तो लेकिन यहाँ पे एफ, ए की आवाज़ आई है इसलिए एन आएगा। इसी तरह एक्स रे, एक्स, ए, ए की आवाज़ आ रही है ना, तो यहाँ भी एन ही आएगा। अब आगे देखते हैं H O N E S T, honest man. ये एच से शुरू हो रहा है, कॉन्सोनेंट है ना, लेकिन साउंड किसकी आ रही है? ऑनेस्ट, ओ, ओ की आ रही है, इसलिए यहाँ पे एन ऑनेस्ट मैन। इसको ऑनेस्ट पढ़ेंगे, होनेस्ट नहीं पढ़ेंगे बेटा, ठीक है। अगला हमारे पास है hour, H O U R, ये क्या होता है? आवर बोला जाता है, हावर नहीं, आवर। आवर बोला जाता है तो साउंड किसकी आई? आ की, इसलिए यहाँ पे भी एन आएगा, ठीक है। यानी कि जिसकी चाहे वो कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है वर्ड, लेकिन उसकी साउंड अगर हमारे पास वोवल की आ रही है, हिंदी के स्वर की आ रही है, तो वहाँ पे भी एन का प्रयोग होगा। और चाहे वोवल से शुरू हो रहा है लेकिन साउंड अगर उसकी कॉन्सोनेंट की आ रही है, व्यंजन की आ रही है, जैसे कि यूनिवर्सिटी, यूनिफॉर्म, है ना, या भाई यूरोपियन, ये वर्ड ऐसे हैं जो शुरुआत तो जिनकी हमें वोवल से करनी है, लेकिन उनकी साउंड जो है वो हमारी कॉन्सोनेंट की आ रही है, तो उसमें भी हमें ए का प्रयोग करना पड़ेगा, एन का नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। क्लियर हो गया कि ए कहाँ पे यूज होता है और एन कहाँ पे यूज होता है, ठीक है बेटा। तो ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब मैं तुम्हें कुछ क्वेश्चंस देती हूँ जिनको तुम्हें करके और उनका आंसर तुम्हें कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो यहाँ मैं क्वेश्चन दे रही हूँ, क्या क्या है आपके पास वर्ड जिनके आगे आपको ए या एन इनमें से कौन सा आएगा वो लिखना है। तो वर्ड अपने पास है मोंकी, एलिफेंट, ऑनेस्ट। इनको बेटा आपको कमेंट बॉक्स में ना लिख के बताना है कि ए आएगा इनके आगे या एन का प्रयोग हो, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। Thank you.